सत्य हवर, सत्य, सती, बेबार ग्रामिनों का कहना है कि यहां से उनने वाली धूल मिट्टी से वातावरंड में और ज्यादा प्रोदूशन फैल रहा है, जिसके कारेंट सांस की बिमारी के साथ साथ काफी चर्म रोगों को भी बढ़ावा मिल रहा है जैसे कि मैंने अकबार में बढ़ा कि पांच तारीक तक करेशर बंद हो गई उसका मैं समभन करता हूँ और दिल्ली में पॉलिशन हो रहा है इसी तरह जैसे हम वर्षों से पोल्यूशन की व मार जेल रही हैं और सरकार से नुरोध करता हूँ कि इसका कुछ हमादान क्या जाए तक कि हम जैसे सवस्ट्र जाइस के और आसानी से चीज़ गए इनका क्रेश्चरों का इनका पोल्यूशन है डाये करीव बन 17 च्रेशर हैं उम्हारा अवगेरा नहीं लगाते हैं आप में ने खबर पड़ने को मिले कि दिल्ली एंसियार के छेत्र में जो भी परदूशन फैलाने वाली का या जैसे स्टोर्न क्रेशर है या जो भी इतना ओर हैं उनको बंद कर दिया गया और यहीज यह और सूरो सभाट करने के लिए इनकी इक पंद या गया है उसी तरीके से यहांगे प्रदूशन को सुधारने के लिए भी आगे सरकार को कदम उठाने चाहिए यहां के जनता प्रदूशन से काफी टाइम से दुखी है और इस तरह 5-4 दिन का बंद करके इस सीज़गा छुटकारा नहीं मिल सकता इसके लिए भी ठोस कदम उठाने चाहिए आपको बता दे प्र सुप्रीम कोर्ट में प्रदूशन के खिलाफ याचिका लगाई है जिसमें जाने माने एड्वोकेट प्रशांत भूशन याचिका करता के तरफ से पक्ष रखेंगे पैनल जो भी हो लेकिन दिली में बड़े प्रदूशन और हर्याना में पर्याली जलाने के हो रहे प्रद चौध्री के गाउं खातोली वे गंगुताना क्रेशर जोन में अधिकारियों की लापर वाही के चलते सरियाम क्रेशर चल रही हैं सत्य खबर के लिए नांगल चौध्री से रामपल फोजी की रिपोर्ट